Hello Friends, और ये हमारी सीरीज है General Studies MCQs की जिसमें हम आपको MCQs प्रोवाइड करेंगे पढ़ाने वाला हूँ जिसमें हम daily 50 questions discuss करेंगे आज हमारा day 1 है और हमारा topic है Indus Valley Civilization तो आएए पहले जान लेते हैं क्या है ये Indus Valley Civilization Indus Valley Civilization is one of the four earliest civilizations of the world दुनिया के सबसे पहले चार जो सबसे पूराने civilizations में से एक था जो बाकी तीन है Mesopotamian Civilization जो की ये तर्की, सीरिया, इरान, इराक एरिया जो है वो Mesopotamia वहाँ पे था, टेग्रिस एंड यूफरेट्स रीवर के किनारे पे दूसरा है Egyptian जो की Nile River के किनारे पे है और तीसरा Chinese Civilization जो की और इसकी सबसे एक खास बात थी कि ये एक systemized urban planning वाला था और इसमें cover drainage system था Towns जो इसमें थे ये two parts में divided थे जो upper part था उसको citadel कहते थे और जो lower part था जो general public के लिए होता था It has a well-nit external and internal trade and barter system was prevalent तो इसमें एक अच्छा खासा एक network था external और internal trade का और external trade most probably इंका Mesopotamian civilization के साथ चलता था और ये trading के लिए ये बाटर system ही use लेते थे और unicorn was the most worshipped animal unicorn जो था ये सरज़ादा वर्शिप किया गया जानवर था यहाँ पे और ये कहां से start होता था ये मांडू जम्मू और कश्मीर में नौर्थ में to दायमाबाद महराष्टर in the south North-south तो ये इसका expansion था और east-west के अंदर ये अलामगीरपूर in the east जो उत्तर प्रदेश में है to सुथका गेंडोर in बलोचिस्तान in the west तो ये इसका east-west expansion था तो आईए हम start करते हैं questions इसके उपर देखते हैं हमारा पहला question पहला fairly egalitarian क्या ये काफी समतावादी यानि की काफी ये समानता में विश्वाश रखते थे second slave labor based क्या ये दाश्च्रम आधारित थे तीसरा color या warn based warn आधारित थे या फिर जात या आधारित caste based थे तो इसका answer है fairly egalitarian आईए इसका थोड़ा explanation भी दे देता हूं मैं तो हड़पन civilization के अंदर कोई भी negative traits नहीं थे जैसे बाकी civilizations जो इसके time के थे उस बाकी civilizations में आप कोई negative traits जो देखने को मिलते हैं वैसा इसमें कुछ भी नहीं था इसमें हड़पन civilization की आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि कोई भी अगर इसमें से आपके features पुछे जाएं कि इन में से कौन सा feature हड़पन civilization में मिलता था तो उसमें से जो सबसे positive feature हो options में उसे tick लगाएगा most probably वही options ही होगा तो इस society के अंदर क्या था कि it was fairly egalitarian और इसमें कोई भी दास या कोई भी राजा नहीं था और इसके अंदर कोई भी social conflict के science नहीं मिलते कोई भी prisons वगर और कुछ भी नहीं मिलते और जो भी घर थे वो लगबग same size के थे तो इससे पता लगता है कि सब लोग एक समाम थे तो आपका अंसर क्या हो जाता है option number one कि it was a fairly egalitarian society second question देखते हैं which statement on the हड़पन civilization is correct तो इन में से कौन सा कथन हड़पन सब्यता के लिए सही है तो इसमें देखते हैं horse sacrifice was known to them cow was sacred to them पशुपती was venerated by them या फिर the culture was not generally static क्या अशुबली उन्हें ग्याद थी या गाये उनके लिए पवित्र थी या पशुपती उनके दुआरा वंदित थे या संस्पृती आम तोर पर थिर नहीं थी तो इसका अंसर है option number four the culture was not generally static आए इसका explanation देखते हैं कि इसमें जो pottery मिली हड़पन civilization में उससे पता चलता है कि ये इवाल्व करते रही हडपन civilization with time तो कि different types of potteries and ceramic art forms अलग-अलग type की potteries और ceramic art forms different stages में मिली civilization के जिससे पता लगा कि ये civilization static नहीं था पहले ये इवाल्व होते हैं अपने peak पर पहुंचा और फिर बाद में ये gradually decline होता रहा ये अचानक से खत्म नहीं हुआ तो आपका correct answer है option number four आईए question number three देखें Out of the following remains excavated in Indus Valley which one indicates the commercial and economic development तो सिंदु गार्टी में खुदाई में निमलिकित में से कौन सा अवशेश वानिजिक और आर्थिक विकास को इंगित करता है तो क्या इसकी potteries या मिट्टी के बरतन यानिगी या महरें नावें या फिर इसके घर तो इसका जवाब है इसके महरें यानि की seals Seals of Indus Valley Civilization provide information about economic activities इसकी जो ये महरें हैं इसके ये आर्थिक जो गतिवीदियों के बारे में जानकरी देते हैं और इसकी economy, industrialization की mainly ये agriculture based थी highly organized agriculture बट इसके साथ-साथ ये active trade and commerce भी करते थे most probably with Mesopotamian civilization और trade के बारे में आपको पता लगता है इसकी जो ये seals जो मिलती है उन से तो आपका correct option हो गया answer number option number two तो question number four देखते हैं the earliest city discovered in India was तो जो सबसे पहली city जो इंडिया में डिसकावर हुई थी वो थी हडपा इसलिए इसका नाम है हडपन civilization और यह जो इसके जो रियूंस थे हडपा के यह 1842 में Charles Mason ने discover कर लिये थे अपने जो यह अलग अलग जगे जाते थे बलोचिस्तान अफगानिस्तान पंजाब औरों में तो उनके जो narrative जो इन्होंने archaeology भी कहते हैं वो भी 1856 के around इसके site को visit उन्होंने किया बट कोई interest खास नहीं लिया और 1872-75 में इन्होंने हडपन seal भी release की बट उसे he mistook as a Brahmi seal Brahmi अपने ancient India की एक writing language थी writing style थी तो उस seal से इसको mistake कर लिया उन्होंने but in 1921-22 Sir John Herbert Marshall ने इसकी खुदाई स्टार्ट की राय भादुर दयाराम सहनी और माधो स्वरूप वद्स के साथ तो आपका correct answer है answer option number one the organic relationship between the ancient culture of the Indus Valley and Hinduism of today is provided by the worship of तो आज के इंदुदर्म और प्राचीन Indus Valley संस्टिती के बीच जैविक संबंद किस की पूजा से साबित होता है क्या पशुपती इंद्र और देवी मा की पूजा से पत्थर पेड और जानवर की पूजा से विश्नु और लक्षमी की पूजा से या शिव और शक्ति की पूजा से तो आपका correct answer है option number two Stones, trees and animals पत्थर, पेड और जानवर की पूजा से इससे क्या कई सारी sites से evidence मिली है कि हडपन लोग nature की वर्षिप करते थे और ऐसी वर्षिप अपने हिंदुईज में भी मिल सकती है especially during the Vedic age रिगवेज में आपको मिलेगा यह कि हम nature की हम वर्षिप कर रहे थे तो इसलिए आपका answer correct हो जाता है option number two देखें next question which was the only index site with an artificial brick dockyard तो artificial brick dockyard क्रिप्तिम इंट बंदरगा वाला एक मातर सिंदू स्थल कौन सा था तो आपका answer है लोथल लोथल जो है गुजरात के अंदर लोकेटिड है and was the only site with artificial dockyard यह 1954 में ऐसा राओ द्वारा discover किया गया था और यहां पर इसमें factory मिली थी stone tools की और metallic finished goods की तो आपका correct answer है option number one which of the following domesticated animals was absent in the terracotta of industrialization तो जो सिंदू घाटी जो सब्यता थी उसके जो यह terracotta के जो बर्तन थे उन में से कौन सा यह जानवर अनुपस्तित था तो आपका answer इसका सही है guy, cow option number three यह जो इसके जो terracotta के जो यह मिले थे figurines Indus Valley Civilization में उनसे हमें पता लगता है कि हड़पंस ने कई सारे animals को domesticate किया जैसे कि यह हो गया आपका bell, bands, sewer, बकरी, भेड आदी camel जो उन्ट हैं और यह गदे थे जो थे ashes were used as means of transmort और कुत्ते और बिल्ली को यह pets की तरह रखते थे और hump bull was considered a great asset in the farming community जो यह अपना sand था उसको यह खेटी बाड़ी में अच्छा asset माना जाता था पर गाए के कोई भी figurines नहीं मिले तो आपका correct answer हो जाता है option number three cow next question which was the only in the city without a citadel बिना जो गड़ वाला एक मातर सिंदू शहर कौन सा था काली बंगा हडपा मोहंजोदरो या चानुदरो तो आपका answer है सही चानुदरो चानुदरो is the only city which lagged a citadel चानुदरा ही एकलोता ऐसा शहर था जहांपे कोई गड़ नहीं था और इस city के अंदर आपको factory मिलती थी beads और bangles यह मोती बनाने और यह studio बनाने की फैक्टरी यहां पे मिलती थी यह सिंद के अंदर located है पाकिस्तान में और इसको discover किया था M.G. मजूमदार में in 1931 The essential feature of the Indus Valley civilization was सिंदु घाटी सब्यता की प्रमुक विशेशता क्या थी सिंदु घाटी जो सब्यता थी इसकी सबसे प्रमुक विशेशता थी वो यह थी कि यह organized city life संगठित शहरी जीवन जीते थे जो हरपन्स head of well-planned and organized city life और यहां पे underground drainage system था lamp posts भी erect किये गए थे तो यह भौत ही well-planned city थी तो यह अरबन पीपल थे तो यह initially भी मैंने आपको बताया था इसलिए आपका correct answer हो जाता है option number two people of the Indus Valley civilization usually build their houses off सिंदु घाटी सब्वेता के लोग आम तोर पर अपने घरों का निर्मान किस से करते थे पक्का bricks, stone, wood या all of the above तो आपका correct answer है पक्का bricks मैंने आपको बताया वी था कि कोई भी इन में से सबसे positive option जो आपको लगे वो चूज करिये तो सबसे बड़िया चीज क्या रहेगी घर बनाने के लिए वो है पक्की इन्टे तो यह आपका correct answer है houses were made of baked bricks ठीक है पक्की इन्टों से घर बने होते थे और हर घर का खुद का एक private drinking well था खुद का private bathroom था अच्या घरों की खास बात यह थी कि यह two stories होते थे और निचले एक की जो मंजिल थी उस पे कोई भी खिडकी बगारा नहीं होती थी और अगर gate से भी देखते थे तो घर के अंदर का आपको ज़्यादा नहीं दिखता था कोई barrier आ जाता था तो यह privacy बहुत पसंद करते थे तो आपका correct answer है option number one the first metal used by man was मानव द्वारा प्रयोग तो पहला धातू था अपना तामबा यानि की copper तो यह जो नियो लिथिक नियो मतलब नया लिथिक मतलब पत्थर तो यह नया पाशान यूग के अंत पे अपने यह धातूं का प्रयोग किया जाने लगा और पहला जो धातू यूज लिया था वो और इस पिरेट को कहते हैं चैलको लिथिक पिरेट, चैलको यानि की copper यह copper होता है और लिथिक यानि की पत्थर तो यह it is also it refers to stone copper phase तो पत्थर और copper दोनों यूज लिये जाते इस फेज में इसको चैलको लिथिक phase करते थे, तो copper आपका पहला metal था, जो कि इंसान ने यूज लिया था, तो देखें next question, worship of mother goddess was associated with, किस civilization के साथ अपने देवी मा की पूजा जुड़ी है, iron civilization, Mediterranean civilization, Indus valley civilization, या later Vedic civilization, तो आपका correct answer है, Indus valley civilization, जो ये figurines of mother goddess have been found from several sites, कई सारे इसके जो sites हैं, उन पे ये mother goddess के ये मूर्तिया टाइप मिली हैं, जैसे कि हडपा, मोहनजादरो, काली बंगा में से, जिससे पता लगता है कि ये देवी मा, यानि mother goddess की पूजा करते थे, तो आपका correct answer है, option number 3, the striking feature of the Indus Valley Civilization was, सिंदुगाटी सभ्यता की अनोखी विशेशता क्या थी, ये हमने आभी discuss भी किया था, कि ये एक urban civilization था, ये शहरी सभ्यता थी, तो बाकी civilizations को अगर compare करें, तो ये उनसे ज़्यादा planned था, better planned था, ज़्यादा urbanized civilization था, इन मोहन जोदरो, the largest building is, अच्छा मोहन जोदरो का ध्यान की देखे, हडपा तो पहली जो city थी, वो हडपा थी, जो discover की गई थी, पर हडपा के साथ problem ये थी, कि जो इंटे और इसकी कई इंट चोर थे, जो उन्होंने चुरा ली थी, इतनी सारी तो वो बहुत ज्यादा डैमेश्ट इंटे, मतलब साइड थी, लेकिन मोहन जोदरो कंपरिटिवली वेल प्रिजर्वड थी, और ये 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 वन अब दा मेन सिटी लगती है, उसकी साइज और देखते वे जो चीज़या महां से मिली इसलिए, तो दो लार्जेस्ट बीडिग इस ये अनभंडारा, ग्रेनरी वस दा लार्जेस्ट बीडिग इन मोहन जोदरो, दो ग्रेट ग्रेनरी अफ खडपा वस, सोरी खडपा नहीं, यहां आएगा, मोहन जोदरो, मौन जोधारोग वस दा लार्जेस्ट बिल्डिंग ऑफ दा इंडस वैली सिवलाइजेशन यह पैंतालिक सी मीटर लंबी और पंदरा मीटर चॉड़ी थी और इसमें फूर्ड ग्रेंज स्टोर करने लिए इसको बनाया गया था और इट है लाइन्स ऑफ सर्कुलर प्लैटफ भी थे और वहाँ पे सर्कुलर यह गोल ब्रिक प्लैटफॉर्म से तो ग्रेंज को यह पाउंड करने के लिए भी तो आपका करेक्ट अंसर है ऑप्शन नमबर टू काली बंगर इस सिचुएटिड इड़ काली बंगा कहां पे स्थित है काली बंगा स्थित है आपका राजि इसको डिसकावर किया था बीबी लाल ने इन 1959 और इसका नाम का मतलब है ब्लैक बैंगल यानि काली चूडियां काली बंगन बंगर मतलब बैंगल चूडियां काली बंगर इस डिस्टिंविश्ट बाइ इस युनीक फायर अल्टार्स एंड वर्ड्स अर्लियस्ट तो जो सिंदु लोग वजन और माप के उपयोग को जानते है जो की सील की खोच से साविद होता है तो वो सील कहां पे मिली थी? वो सील हमें मिली थी हडपा में और ये इन्डस पीपल जो थे ये वेट्स अड मेजर्स यूज लेते थे इन मल्टिपल्स ऑफ 16 तो आपका correct answer है option number 2 तो आएए देखते हैं अब next question who amongst the following is associated with the study of हडपन civilization तो इन में से कौन हडपन civilization के study के साथ associated है तो आपका correct answer है M.S. Watts M.S. Watts अब ये Charles Mason और Cunningham का तो अपने already discuss करी चुके हैं तो Charles Mason ने तो सबसे पहले इसको अपने accounts में discuss किया था in 1942 और ये Alexander Cunningham उन्होंने ये अपने जो father of Indian archaeology उन्होंने इसकी seals और को mistook कर लिया था और ब्रह्मी seals तो M.S. Watts जो M.S. Watts was involved in excavation with Daya Ram Sahani और इन्होंने अपनी observations को अपनी बुक में लिखा था जिसका नाम था excavations at हडपा तो आपका correct answer है option number 4 the हडपांस were the earliest people to produce तो हडपांस पहले लोग थे जिननों पात किया था किस चीज का वो है कपास यानि की cotton का हडपांस were the earlier people to produce cotton the megalithic culture brings us to the historical period in South India the megaliths used जो megalith यानि महापाशान संस्कृती हमें दक्षिन भारत के एतियासिक काल में लाती है महापाशान इस्तेमाल क्या करते थे तो पहले देते हैं महापाशान क्या है मेगा मतलब बड़ा, लिथ मतलब पत्थर तो बड़े पत्थरों का जो यूज होता था उसे कहते हैं megalithic culture तो इसके अंदर महापाशान जो megaliths क्या यूज देते थे क्या weapons made of stone, tools and implements made of stone पत्थर से बने औजार graves encircled by pieces of stones की पत्थर से बड़े टुक्रों से गिरिवी कबरें या articles of daily use made of stone पत्थरों से बने दैनिक उप्पियों की सामगरी तो आपका correct answer है option number 3, graves encircled by big pieces of stones megalith जो है जैसा मैं बता है एक बड़ा पत्थर है जो की use लिया जाता है एक construct करने के लिए कोई monument या तो अकेले या और बड़े पत्थरों के साथ तो इन में से कई सारे जो है उनके अंदर आपको human remains मिल जाते हैं बट अभी हमें ये शोर नहीं है कि ये burial site ही इनका primary function था या कुछ और था तो आपका correct answer है most appropriate answer is option number 3 next question the हडपन civilization was discovered in the year तो ये हमने अभी थोड़ दिर पहले discuss भी किया था इसका correct answer है 1922 हडपा was excavated in 1921-22 by राय भादूर दया राम सहनी in which city of Indus Valley civilization was the plot field found अभी थोड़ दिर पहले मैंने आपको बताया भी था वो city का नाम है काली बंगा काली बंगा जो की हनमानगर तैसील में है राजस्थान में घगर नदी किनारे पे वहाँ पे मिलता है आपको ये which of the following materials was mainly used in the manufacture of हडपन सील्स तो जो है हडपा की जो महरें थी उन्हें बनाने में मुख्यते कौन से सामगरी का उप्योग किया जाता था तो आपका अंसर है सही तैराकोटा जो की पकी मिटी ये जो पकी वही जो क्ले होती है पकी मिटी उसके बनी होती थी इसकी सील्स तो जो हडपन सील्स वर मेली मेड़ अफ तैराकोटा और इन में से कई सारी सील्स पे आपको जानवर बनावा मिलता था तो ये क्या होता था ये सील्स ज और अगर हो सील से काफ़ी बनाः पड़न वह रिखाई होता, जो की पड़र, होती थी तो सील के अंदर एक खोकी लिखा हुआ कुछ होता था, जो कि हमने पता नहीं क्या है और साफ में कोई मोटिफ बना होता था कोई चीतर सा बना होता था उन लोगों के लिए जो की पढ़ नहीं सकते थे और अगर वो सील टैंपर होती थी तो इसका मतलब यह था कि आपके समान के साथ छेट साड़की गई है तो हडपन सील से काफी इंफोर्मेशन मिल जाती है लेकिन हम उसके अंदर क्या लिखा हुआ है उसे हम अभी तक पढ़ नहीं पाये हैं लेकिन उससे काफी हतक हमें आइडिया लग जाता है उसकी इकोनॉमिक, शोशल और कई सारी एक्टिविटीज का हडपा is situated on the bank of river हडपा कौन सी नदी के किनारे पर है तो हडपा रावी नदी के किनारे पर है और मोहन जोदरों को अगर हम बात करें तो वो इंडस यानि की सिंधू नदी के किनारे पर है तो सिंधू घाटी सबत को विशाल सनान घर पाया जाता है कहां पर यह हमारा पाया जाता है मोहन जोदरों में और यह ग्रेट बात जो है इसको माना जाता है आर्केलाजिश के दुआरा कि कोई ritualistic बात के लिए यह यूज लिया जाता था तो well-preserved tree fossil supposed to be from Jurassic age in India is reported from बारत में जुरासिक यूग से सनक्षित माने जाना है वाला पेड़ जीवाश में कहां पर मिला यह हमें मिला था 36 गड़ के अंदर और 36 गड़ और researchers from State Forest Research and Training Institute in 36 गड़ उन्होंने नवंबर 2012 में एन्नाउंस किया कि एक फॉसिल इनोंने डिस्कावर किया है जो कि डाइसो मिलियन साल पुराना है या फिर जॉरासिक एज का है जॉरासिक पार्क मूवी सबने देखिए तो आपको पता होगा कि जॉरासिक एज कौन सी एज थी वहां पे कौन सा जानवर प्री डॉमिनेट करता था वो था वालाइजैशन इस जो अपने सिंदु घाटि सब्वेता की जो लिपी है वह कौन सी है खारोश्थी है या अब तक इसको हम ्डैसिफर या पढ़ नहीं सके हैं ड्रहमी है या तमिल है ये भी हमारे इंशिंट इंडिया की ही स्कृप्ट थी खरोश्टी ये भी हमारे इंश जो script की जो style है इसको कहते है बॉस्टे फेड ओन इसके अंदर क्या होता है कि पहली पंक्ती तो आपकी right to left चलती है फिर दूसरी left to right आपकी चलती है फिर right to left ऐसे चलती है आपकी यह script और आपको पता कैसे चलता है कि यह right to left है left to right तो क्या है कि यहां से जैसे हम अपने notebook भी ल लिखते हैं लेकिन जैसे हमारे पास जगे कम पढ़ने लगती एक line में हम सोचते हैं इस line के लिखने लिखने तो हम थोड़ा दबा दबा के लिखने लग जाते हैं थोड़ा कम spaces के साथ लिखने लगते हैं तो इसी तरीके से इस script के अंदर भी वहां पे जो मिली है सीथ और उसमें लिखा हुआ इसी तरीके से है तो इससे हमें पता लगता है कि यह पहले तो right to left चलते हैं फिर left to right और इस style हो कहते हैं बॉस्ट और फिड़न style और यह script अभी तक हमें पता नहीं उसमें क्या लिखा हुआ है तो आपका correct answer है option no.2 Lothal the dockyard site of Indus Valley civilization is situated in तो Lothal जो कि Sindhu सब्देता का बंदरगा है वो कहां पर स्थित है तो आपका मैंने पहले ही बताया था है यह गुजरात में स्थित है At which of the following sites was the famous dancing girl found तो निमलिखित में से किस site पर प्रसिद dancing girl पाई गई थी तो वो है हमारे मोहन जोधड़ों में मोहन जोधड़ों में हमारे यह bronze की कांसे की बनी यह dancing girl काफी प्रसिद है यह पाई गई थी Name the oldest Indian civilization भार्त का सबसे पुराना civilization कौन सा है तो आप देखेंगे options तो एक तो यह Mesopotamian तो हो नहीं सकते है तो Mesopotamian का है जो की Turkey, Syria, Iran, Iraq जो एरिया है वहाँ पे Middle Eastern वहाँ पे होता है Egyptian आपका Egypt में होएगा तो अपना इंडिया का सबसे पुराना civilization था वो था Indus Valley civilization One of the following Indus Valley sites is in Pakistan इन में से एक Indus Valley site पाकिस्तान में है वो कौन सी है तो लोथल आपकी गुजरात में है काली बंगा आपकी राजिस्थान में है अलामगीरपूर आपकी उत्तर प्रदेश में है हडपा आपके पाकिस्तानी पंजाब के अंदर है तो आपका correct answer है option number four इन में से सब उनको आप match करिये जो सही सही match करने का तो कौन सी जगए इस खरक किस जगए पर मिली यह आपको match करना है तो अपने देखते हैं मोहन जोधरो में क्या मिला वहाँ पे हमें मिला था statue of a priest हडपा में आपको मिला था red sandstone mill torso मतलब की लाल बाड़ो पत्थर से बना इंसान का धड़ काली बंगा में आपको मिले थे यह मैंने अपने discuss भी किया था कि हल के निशान और लोथल आपको पता ही है कि बंदरगा था तो आपका correct क्या है a का 1, b का 4, c का आपका है 3 और d का आपका है 2 तो correct option इनमें से कौन सा हो गया आपका यह है correct option 1 मोहन जोदरो का सिंधी में मतलब क्या है मोहन जोदरो का सिंधी में अर्थ क्या है क्या यह city of evil spirits गुरी आत्मों का शहर या पशुपती का भोजन या शीव की भूमी या मृतको का तीला तो आपका correct answer है the mount of the dead मृतको का तीला which was the backbone of इंडस economy सिंधु अर्थ विवास्ता की read कौन सी थी तो सिंधु अर्थ विवास्ता की read थी इसकी खेती बाड़ी यानी की agriculture तो जैसे की बाकी contemporary civilizations में देखा गया कि agriculture ही सबसे इसकी मजबूत ये read की हड़ी थी इंडस economy की और लोग जो यूज लेते थे ये लकडी से बने हल और यूज लेते थे बारले और wheat जो और wheat जो इसका main खाना था और जो rice है ये बहुत ही rarely मिलते हैं आपको इसमें बहुत ही rare sites में आपको rice मिलते हैं कौन सी sites मिलते हैं ये आगे question हम discuss भी करेंगे तो आपका correct answer है option number one in which of the following periods ostriches were found in India so the following periods आए गए हाँ पे तो आपका correct answer है paleolithic period यानि पूरा पाशानकाल paleo पुराना लिथिक पत्थर अब मैं आपको सारा बताए तो neo मतलब की हमारा नया लिथिक पत्थर तो ये नवपाशानकाल फिर ये मीसो लिथिक मीसो मतलब बीच का मध्य और लिथिक पत्थर तो मध्यपाशानकाल और मेगा लिथिक मेगा मतलब बड़ा और लिथिक मतलब पत्थर तो ये है महापाशानकाल तो correct answer है आपका पूरा पाशानकाल यानि Paleolithic period तब हमें शतुर मुर्ग के पाए जाते थे भारत में उस टाइम में शतुर मुर्ग पाए जाते थे तो ostriches were found in India during Paleolithic period और large quantities of ostrich eggs बहुत ही बड़ी मातरा में ostrich के अंडे पाए गए पार्टने इन महाराष्ट महाराष्ट में पार्टने जगए है वहाँ पर और इनमें अब फिर कई सारे design भी engrave किये गए कई सारे pieces में और कईयों की हमने मोती वाती भी बना लिए तो आपका correct answer है option no.1 Paleolithic यानि पुरा पाश्चान काल इनमें से कौन सा डैश is considered to be the oldest discovery of Indus Valley civilization यहाँ पर यह नहीं पूसरा कि सबसे पहले किसकी खोज की इस चीज़ पर गौर कीजिएगा यह पूसरा है कि सबसे पुरानी खोज कौन से मानेगी तो वो उसका आपका अंसर है भिरदाना आपका यह भिरदाना है जो कि हर्याना के फतेबार district के अंदर है और यह प्रिपन मोहन जोदरो is situated on the bank of which river? मोहन जोदरो कौन से नदी की किनारे पर है तो यह मैंने आपको बताया भी था यह सिंदू याने की इंडस जो रिवर है उसके किनारे पर है मोहन जोदरो इंडस हडपा रावी के चानुदाडो इंडस फिर से रोपर हमारा सतलग यह पंजाब में है लोथल भोगवा जो की साबर मती की जो ट्रिब्यूटरी है उसके किनारे पर है गुजरात में काली बंगा जो रायस्तान में यह घगगर में है और अलामगीर पूर यह हिंडोन नदी के किनारे पर यह उत्तर प्रदेश में है यह हमारा सिंद में है, यह पाकिस्तानी पंजाब में है यह हमारे पंजाब के अंदर है यह गुजरात के अंदर है Case and rock shelters of paleolithic age have been found in which of the places in India तो पुरा पाशान युक की गुफाएं और रॉक शेल्टर भारत में किस स्थान पर पाए गए हैं तो इसका करेक्ट अंसर आपका है भीम बेटका में बोपाल के पास मद्यप्रदेश में भीम बेटका रॉक शेल्टर आर्केलोजिकल साइट्स हैं सेंटरल इंडिया में जियों की प्री हिस्टोरिक पेलियोलिथिक जो पीरेड है उससे स्टार्ट होके मिजोलिथिक पीरेड और हिस्टोरिकल पीरेड तक वहाँ पे आपको मिल जाएंगे उसके और इसके अंदर हमें इंसान के human life के Indian subcontinent में होने के सबसे पहले traces मिलते हैं और रॉक शेल्टर के अंदर ये large number of paintings कई सारी paintings मिलेंगी उनमें से कई paintings तो 10,000 साल पुरानी भी है तो आपका correct अंसर है बीम बेटका जो की मद्यप्रदेश में है बोपाल के पास In which of the following places were dogs buried along with their masters in neolithic age जो नवपाशा न्यूग है उसमें से कौन से स्थान पर कुतों को उनके स्वामी के साथ दफनाया जाता था तो आपका अंसर है correct बुर्जा होम तो बुर्जा होम में आपका correct अंसर में मार्ट कर देता हूं correct अंसर है बुर्जा होम तो बुर्जा होम है उसके अंदर कुतों को अपने जो मास्टर से उनके साथ न्यू लिथिक एज जो नवपाशा न्यूग उसमें दफनाया जाता था बुर्जा होम आर्केलोजिकल साइट आपके कांपे कश्मीर जो घाटी है वहाँ पर तो आपका correct अंसर है option number one who discovered the city of हडपा तो हडपा की खोज किस ने की थी तो ये की थी राय भादुर दयारामसानी जी ने 1921 में तो हडपा की खोज की थी दयारामसानी जी ने मोहँजोज़रो की की थी राखल दास बेनरजी आरडी बेनरजी ने लोथल की की थी S.R. राउ ने काली बंगा की की बीबी लाल ने रोपड और अलामगीरपूर की की वाईडी शर्मा ने चानुदाडो की की M.G. मजूमदार ने और रंगपूर जो जगह है उसकी की M.S. वत्स ने Which among the following has not been found in excavation of हड़पन साइट तो हड़पन जो स्थाल है उनकी खुदाई में निम लिखित में से कौन सी चीज नहीं पाई गई तो वहाँ पे ड्रेंस और वेल्स तो पाई गई या तक की जैसा मैंने आपको बताया था गर्द के अंदर खुद का एक कुवां होता था फोर्ट वहाँ पे मिलता था जैसे कि आपको पता है कि जो शहरें दो पार्ट के इंदर डिवाइड़िड था एक सिटाडलिया फोर्ट होता था उंचा और दूसरा होता था जो आम लोगों के लिए जगह तो वह भी नहीं रिजरवाइड मिले थे जलाश है जो कि यह शायद अग्रिकल्चर के लिए यूज लेते थे या किस चीज के लिए यह हमें पका नहीं पता पर यह रिजरवाइड भी मिले तो क्या चीज नहीं मिली वहाँ पे थे यह टैंपल विद शिकर हड़पन लोग मूर्ति पूजा करते थे लेकिन वहाँ पे आपको हड़पन सिललाशेशन में कोई भी टैंपल नहीं मिलेगा कोई मंदिर नहीं मिलेंगे आपको तो आपका करेक्ट अंसर है ऑप्शन नमबर फोर which of the metals was not known to the people of Indus Valley civilization तो सिंदु गाटी सबेथा की लोगों को कौन सी धातू ग्यात नहीं थी तो इसका सही उत्तर है आयरन यानी की लोहा at which places were rice husks found तो ये चावल की गूसी किन स्थानों पर पाई गई थी तो आपका करेक्ट अंसर है लोथल और रंगपूर इन दोनों जगों पर पाई गई और ये दोनों जगे ही आपकी गुजरात में है रंगपूर अभी थोड़ देर पहले मैंने आपको बताय भी था और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया भी था थोड़ देर पहले की राइस बहुती रियर मिलती थी बाकी बारले और वीट इसके ये मेन जो डाइट थी वो थी At which of the places was a bronze sculpture of dog chasing a deer found तो किस स्थान पे हिरन का पीछा करते की कांसे की मूरती मिली थी तो इसका आपका जवाब है हडपा हडपा में आपको हिरन का पीछा करते की कांसे की ब्रॉंस की जो ये मूरती आपको मिलती है Which of the following was found at काली बंगन काली बंगन में इन में से कौन सी चीज आपको मिली थी तो काली बंगा बंगा यानि बैंगल तो आपको फिर इस से आप खुद ही common sense लगा सकते कि वाँपे बैंगल फैक्टरी मिली ही होगी आपको ये बाकी जो ये great bath, the great grandry और multi-pillar assembly hall ये आपको मिले थे मोहन जो दड़ो में ये तीनों की तीनों आपको मोहन जो दड़ो में मिलते हैं ये एक बैंगल फैक्टरी आपको मिली थी आपको काली बंगन में इन which of the following cities were actual remains of rhinoceros found की इन में से कौन सी इस शहर में इंडर्स वैली सीलाजेशन के उसमें गैंडे के वास्तविक अवशेश पाए गए थे तो इसका आपका सही जवाब है अम्री अम्री के अंदर आपके जो है गैंडे के actual remains पाए गए थे और remains of camel यानि उन्ड के वो काली बंगा में पाए गए थे और जो घोडे के जो remains थे वो सुरको ताड़ा के अंदर पाए गए थे Which city is known as Manchester of Indus Valley Civilization तो सिंदु गाटि सबेता के Manchester के डूप में किस शहर को जाना जाता है तो इसका जवाब है आपका लोथल लोथल was called the Manchester of Indus Valley Civilization क्योंकि इसका जो cotton trade काफी expanded थी इस वज़े से Which city was the only city to be divided into three parts तो मैंने आपको बताया था जैसे कि ये जनरली ये दो पार्ट में city divided होती थी citadel यानि गड़ जो कि थोड़ा उंचा होता था और फिर आम लोगों के लिए जो रहने का इस्थान वो थोड़ा निचला होता था लेकिन जो आपका धोला वीरा जो जगे है वहाँ पर ये तीन parts में divided था और कौन सी ऐसी city थी जहांपे कि आपको गड़ नहीं मिलता वो चानुदाड़ो था ये हम पहले डिसकस कर चुके हैं तो इसे पहली पंक्ती में दाएं से बाएं और दूसरी में बाएं से दाएं की और लिखा जाता था या उपरोक्त सभी तो आपका सई अंसर है उपरोक्त सभी तो ये अच्छा मैं आपको बतागाँ कि जैसे हमने पहले भी देखा कि ये बॉस्ट्रो फेड़ोन स्क्रिप्ट थी और इसको अभी हमिक्स्तन नहीं कर सके हैं यह डेशाइफर करने के लिए आपको को रोजेटा-स्टोन टाइप कोई चीज़ चाही होती है जो कि रोजेटा-स्टोन ने काफी help की थी एक पुराने ancient जो ये Egyptian script को decipher करने में Rosetta Stone के अंदर क्या था कि ये stone के अंदर ये एक कोई addictive था उसके अंदर कोई भी एक decree थी वो फ्री scripts के अंदर लिखी गई थी जिन मेंसे दो तो ancient Egyptian script थी एक ancient Greek script थी तो इस वज़े से हम Rosetta Stone की मदद से हम यह पता लगा पाए थे कि यह स्क्रिप्स क्या कह रही थी तो यह एक major breakthrough रहा था रोजेटा स्टोन का found करने में इन स्क्रिप्स को decipher करने में और इसलिए हमारे लिए इडियम भी चलती है कि यह रोजेटा स्टोन जो है इसकी spelling यह जाते मुझे ध्यान आ रहा है रोजेटा स्टोन अगर किसी चीज को रोजेटा स्टोन कहा जाता है अगर इंग्लिश में आप देखेंगे तो उसका मतलब होता है कि वह चीज बहुत ही instrumental है किसी भी पॉजल को सौल करने में तो इसलिए उसको रोजेटा स्टोन कहते हैं तो ऐसा को रोजेटा स्टोन जैसी चीज अभी हमें इंडस वेली सिलाजेशन में नहीं मिली है इसलिए हम इसकी स्क्रिप्ट को decipher नहीं कर पाए है Which city is known as the gateway city of इंडस वेली सिलाजेशन किस शहर को सिंदु गाटि सब्वेता के प्रवेश दुआर के शहर के रूप में जाना जाता है तो इसका सही उत्तर है आपका हडपा अडपा की जो जो ग्राफिकल लोकेशन ऐसी है जिससे को देखते हुए कि लगबग आर्केलोजिस्ट ये मानते हैं कि यही gateway था प्रवेश दुआर था इंडस वेली सिलाजेशन का और आज का हमारा लास्ट कोशन है In which of the following cities were two rows of six granaries found निमलिकित में से किस शहर में छे ग्रेनरीज ग्रेन आइट नहीं ग्रेनरीज है ये ग्रेनरीज जो अनगार है की दो पंक्तियां पाई गई थी तो इसका आपका सही जवाब क्या है क्या मोहन जोड़ो चांदुडो दायमाबाद ये हडपा अब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं मोहन जोड़ो में आपको दा ग्रेट ग्रेनरी मिली थी ये विशाल अनगार मिला था वो था मोहन जोड़ो में लेकिन ये जो दो पंक्तियां जो 6 ग्रेनरीज के अनगारों के वो आपको हडपा मन मिली थी तो ये confuse मत हो जाना तो great granary कहां पे मिली मों जरदरो लेकिन ये 6 granaries की जो 2 row है वो आपको हड़पा में मिली थी तो आपके ये 50 question यहीं खत्म होते हैं और आपका जो Indus Valley Civilization है इसी वीडियो में आपका पूरा cover हो जाएगा इसके अलावा आपको एदर दर कहीं भठकने की जरूरत नहीं है Indus Valley Civilization पढ़ने के लिए आप ये वीडियो अच्छे से देख लीजिए इससे questions कर लीजिए और जो explanation जो दिया है वो आप अच्छे से समस लीजिए आप लगबग questions Indus Valley Civilization के cover कर लेंगे I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा Thank you